कि अर्व संख्यक समुदाय के लोगों में सिच्छा की कमी के कर वो समाज के मुखधारा में नहीं आपा है आज के आदर्निय प्रधान मंत्री जी हैं जो हजार चाहुदा में जब वो चुनाव लग रहे तो उन्होंने क्या का हर साल दो कडोर लोगों को रोजगार तो आठ साल हो गया उनको तो सोला करोर लोगों को रोजगार मिलना चाहिए था अगनी बीर बनाने का योजना किया इन्होंने अगनी बीर किया था भई चार वर्सों के लिए शेना में भरती करें के लाश विजय वर्गीज ने उन्होंने ब्यान दिया कि कोई बात नहीं है इन लोग अगर चार साल के बाद आएगा तो भारतिये जंता पार्टी के दफतर में सब को गार्ड में रख ल तया जैनल च्र Ranger शेप फ़िष्ट के अध्यक्ष उपश्थी थे और साथो प्रोफ़्िख के आप साथी उपश्थी थे मुक तोर पर चर्चा हो रही है सदस्ता अवियान पर देखें पार्टी के संगठन के विस्तार के लिए अवे उकेंदर कुस्वा जी में बताया पार्टी के संगठन के विस्तार के लिए सदस्ता अवियान जिनता है वो बहुत बड़ा औजार है और उसके माध्यम से आप सदस्ट बनाने के लिए जब आप प्रयास करते हैं तो उसके माध्यम से हर घर तक आप पहुँच जाते हैं कोशिस यह होना चाहिए कि हर घर तक हम पहुँच जाएंगे और जब हम हर घर तक पहुच जाएंगे तो भिहार का हम को नहीं लगता है कि कोई ऐसा घर है जो नितीश कुमार जी के 17 वरसों का जो सासन काल रहा उसका लाग कोई ऐसा घर नहीं है जिस घर में उसका लाग नहीं है तो इसी आपको किसी घर पर जब चाहिएगा किसी के दर्वाजे पर तो हाँ निरासा हाथ नहीं लगे संभव है यह होता है कभी कभी प्रजात थंत्र है संभव है कि कुछ लोग वो सारे चीज को स्विकार करते हुए भी आपके साथ नहीं जूरना चाहे वो और किसी राजनितिक दल के साथ उनकी परतिबदता हो गए लेकिन फिर भी उसके बाब जूद भी वो नितीश कुमार की तारीफ जरूरत रहे तो यह आपके लिए सबसे बड़ी उपलब दी दिखे कई परकोष्ट है अनुसुचित जाती परकोष्ट है जो नितीश कुमार जी ने काम किया है अनुसुचित जाती के उत्थान के लिए और उसमें भी अनुसुचित जाती में भी विसेश तोर पर महादलिक के उत्थान के लिए जो उन्होंने प्रयास किया है और जो उन्होंने काम किया है और जो काम उन्होंने सरजमीन पर उतारा है आज उसका लाव हद गवंगों में आपको देखने को मिल रहा है आपका अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के लिए 17 साल से भियान में इतिस हुमारी जी साशन करना है 95 से लेके 13 तक 2013 तक तो भारती जंदापाटे के साथ थे लेकिन कभी उन्होंने अल्पसंख्यक समुदाय पर एक हमला नहीं होने दिया उस पर एक वार नहीं होने दिया निकिश कुमार जी का जो अल्पसंख्यक समुदाय की रख्षा करना और अल्पसंख्यक समुदाय को भी इस समाज का अंग मान के चलना यह कोई शाहस नहीं किया उनके राज में भारती जनता पार्टी के साथ भी रहते हुए और फिर 2017 से 2022 तक रहें कहां कहें किसी ने कोशिश ने कि भागलपूर में एक पार कोशिश हुआ भारत सरकार के एक मंत्री थे उनके पुत्र ने थोड़ा सा उपद्रव करने का कोशिश किया मुक्मंत्री ने उनको भी पकड़ के अंदर कर दिये उनका यूश्पी रहा है काम के माद में विकास के माद में समाज में सद्भाव के माद में सामपरदाइक सद्भाव के माद में अब अभी बहुत लोग कोशिश कर रहे हैं देखिए जब से हम लोग अलग हुए है 9 अग्यस्ट के बाद से कोशिस हो रही अभी दौरा होने वाला है पुर्वांचल में 23 तारीक को 24 तारीक कुछ नहीं है वो सिर्फ सामपदाइक महाल को खराब करने का कोशिस है लेकिन अलपसंख्यक समुदाइक के लोगों को कोई हतुचाहित होने की जरूत नहीं है जब तक मिश्टी सुमार का सासन है अलपसंख्यक समुदाइक सुरक्षट अलपसंख्यक समुदाइक के लोगों के इबाप चुर्द ये रक्षा सुरक्षा तो उनकी जिवेवारी है जो सरकार चलाते हैं अगर इमानदारी से सरकार चलाएंगे और समाज के हर तबके को बान के चलेंगे कि वो बिहार के अंग है तो उनकी जिवारी है लेकिन उसके बाप जूद अलपसंख्यक समुदाइक के उत्रान के लिए जो उन्होंने काम किया है फ़र आपका अलपसंख्यक समुदाइक के बच्चे कहां पढ़ने जाते है मदर्सा में पढ़ने जाते है मदर्सा के सिख्चकों की हालत क्या थी मदर्सा के सिख्चकों को तीन हजार साड़े तीन हजार चार हजार उपाय मिलता था क्या सलीम साहिब कितना मिलता था आज मदर्सा के सिख्षकों को कितना मिल रहा है साथ हजार सब्तर हजार मिल रहा है सात्मा वित्तायोग का जो अनुशंसा था उसके अनुगे जोने जोने का काम किया क्यों इसलिए कि अलप सिंख्यक समुदाय के बच्चेपन देखिए तत्कालिक कॉंग्रिस की सरकार ने एक रगनात मिस्रा कमिशन बनाया था अलप सिंख्यक के आर्थिक स्थिति का अध्यन करने की और रगनात मिस्रा कमिशन का जो रिपोर्ट आया था उसमें हम राजसभा के सदस्ते उसका अध्यन हम ने किया था रगनात मिस्रा कमिशन का रिपोर्ट यही करता था कि अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों में सिख्छा की कमी के कारद वो समाज के मुखधारा में नहीं आ पाए और नितीज कुमार जी ने अपने पूरे सासंकाल में अल्पसंख्यक समुदाय के बच्चे पढ़े इसके लिए उन्होंने प्रयास किया और सारा काम किया भई यो बच्चे छोटे छोटे बच्चे स्कूल नहीं जाते थे उनको स्कूल में लाने के लिए उन्होंने तालिमी मरकच की होजना चलाई हुनर की योधिना चलाई अलपसंकक समुदाय के महिलाओं को और बच्चियों को सुचित करने के लिए उन पे स्किल डेवलप्मेंट करने के लिए कौसल विकास के लिए तो ये सारा काम भुखमंत्री जी ने अलपसंकक समुदाय के लोगों काम हुआ और नितीश कुमार जी का 2005 से 17 वरसों तक का काम का अगर आकलन करिएगा तो नितीश कुमार जी के किये काम का पलरा भारी आपको जोगाएगा तो ये काम उनों में किया अब युवा हैं दिव्यास भर्दौाज जी तो कह रहे थे लेकिन उसके लिए सिर्फ भासन देने से काम नहीं चलेगा दिव्यासू जी उसके लिए जमीन पर उतरना पड़ेगा इसलिए कि युवा वर्ब जो हैं वो देश के भविस्य हैं आने वाले समय में हम लोग नहीं रहेंगे कोई किसी में से आप में से कोई युवा जो है कोई युवा ही युवा ही आगे आएगा मेरा स्थान लेगा उपंदर कुसवाजी का स्थान लेगा उमेश कुसवाजी का स्थान लेगा नितिश कुमार जी का स्थान लेगा कोन आएगा तो युवा देश के भविश्य उनमें के बीच में उनको गठित करने के लिए संगठित करने की जरुवत है और वो माध्यम जरिया है आपको सवस्ता अवियान चाहिए देखे अविवा को महाल महाल बहुत ठीक है प्रधान मंत्री जो आज के आदर्नीय प्रधान मंत्री जी हैं जो 2014 में जब वो चुनाव लड़ रहे थे तो उन्होंने क्या का हर साल दो करोर लोगों को रोजगार दे तो आठ साल हो गया उनको तो सोला करोर लोगों को रोजगार मिलना चाहिए तो हमको नहीं लगता है कि स आपको जाके उनको जोड़ने की जरुवत है तो कि आज आज की बहाली हो रही है बहुत बिरोध हुआ बिहार में नहीं देश के हर राज में बिरोध हुआ अगनी पत योजना लागू किया इन्होंने अगनी बीर बनाने का योजना लागू किया इन्होंने अगनी बीर क्या था भई चार वर्सों के लिए सेना में भरती करेंगे अचार वर्स के बाद उनको रोड़ पर टहला देंगे तो ये है रुजगार का उनका नजरिया और आप लोग को मालूम है कि नहीं पता नहीं कोरोना काल के पहले से 2019 से लगभग जो सेना में नियमित भाली होती है कैम लगाके जो दोड़ लगाया जाता है और दोड़ाने के बाद जो सेलेक्शन होता है लगभग 3 लाख लोगों का सेलेक्शन हुआ हुआ है 3 लाख नौजवानों का सेलेक्शन हुआ है मेडिकल उनका हो गया सब कुछ हो गया लेकिन उनका नियुक्ति पत्र जारी नहीं हुआ और उस नियुक्ति पत्र के को बंद करके चार साल के लिए अगनी बीर का योजने चला रहे है तो ये रोजगार का उनका नजरिया है ये रोजगार के प्रति उनकी सोच है और अगनी बीर पर जब विरोध हो रहा था लोग कह रहा था नौजवान की भाई चार साल के बाद हम कहां जाएंगे हम तो किसी काम के नहीं बचेंगे चार वर्स के लिए अगर हम चले गए अगनी बीर बन गए तो उसके बाद तो हम माथा पर पट्टा लगा के हम अगनी बीर हैं रोड पर टालते रही है कोई पूछेगा नहीं तो उनके भारतिय जन्ता पाटी के एक बड़े नेता है महासचीव है उनको कैलास विजय वर्गिज ने उन्होंने बियान दिया कोई बात नहीं है इस लोग अगर चार साल के बाद आएगा तो भारतिय जन्ता पाटी के दफ्तर में सबको गार्ड में रख लेगा ये सोच है ये सोच है बिहार देश के नौजवानों के परती सरकार का और उस पाटी का तो आज हावसेक्ता इस बात की कि आप युवा के बीच जाएए युवा के बीच जाके उनको संगठित करिए और ज्यादा से ज्यादे युवा को अपनी पाटी के साथ जुड़िए उसका माध्यम क्या है उसका माध्यम है आपका सदस्ता अविया तो इसलिए सदस्ता अवियान का जो काम है वो बहुत ही मने संगठन को मजबूत करने के लिए वो एक बहुत बड़ा जरिया है तो इसलिए हम आपसे आगरा करेंगे अब देखिए पहले था जब हम पाटी का काम हमको मानिय मुख मुंतरी नितिश कुमार जी ने जब सौंपा तो उसके पहले पाटी के अंदर कई तरह के बिरोधा वास थे पाटी का मूल पाटी जिला में था उसके बाद अलग-अलग प्रकोष्ट था अलग-अलग प्रकोष्ट में भी 35 प्रकोष्ट था 35 गो प्रकोष्ट में उत्तर विहार अलग, दक्षिन विहार अलग, प्रकोष्ट का विधान सभा का परवारी अलग, लोग सभा का परवारी अलग, हर प्रकोष्ट का विधान सभा का परवारी, हर प्रकोष्ट का विधान सभा का परवारी, पाटी के मूल पाटी का विधान स सबाढ़ागा परवारी और accountability किसी का नाथ हिसाप किताब कुई नहीं सब bord लगाके flipping किसी का कोई लेखा जोका नहीं कि क्या काम कर। नहीं कि तो इसलिए हम लोगों ने फैसला किया कि मूल पार्टी रहेगी उसके साथ साथ अलग-अलग प्रकोष्ट काम करेगा और नियमित प्रकोष्ट काम हो हम यहाँ जब पहली बार रास्टे अध्यक्ष बने थे प्रदेश अध्यक्ष जी को और कई पदा धिकारियों को याद होगा यही पर हम मीटिंग कर रहते हैं सभी प्रकोष्ट के अध्यक्ष तो एक आदमी ने कहा कि हम अध्यक्ष हैं एनाई यह प्रकोष्ट का हमका एनाई यह हमका एनाई यह क्या होता है एनाराई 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 का हम अध्यक्ष हमका एनाराई क्या होता हम लोग तो जानते हैं नन रिस्डेंट इंडियन तो नन रिस्डेंट इंडियन का परकोष्ट क्या करे गए हाँ कुन नन रिस्डेंट इंडियन बन रहा है तो काज नहीं हम विदेश से दस अजार कलो रपंदर हैं का यार परवच्चन मत दो हम लोग भी नीचे से पोस्टर साथते साथते और जंडा पांगते टांगते यहां पुश्टे होगा परवच्छन मत दिजिए यह आदमी को एकोमोडेट करने के लिए और अपने चहेतों को एकोमोडेट करने के लिए प्रकोस्त ली बनाय जाता है प्रकोस्त बनाय जाता है अपाटी को मजबूत करने के लिए तुर्णों ने कहा कि अगर आपका मेरी बात आप नहीं सुनना चाहते हैं तो हम जाएं हमका एकदम हाथ जोड़के हम प्रार्तन करेंगे कि जितना जल्दी हो चले जही तो जिदा हो गए तो आइसा ऐसा काम भी होता था उसको बंद करके हम लोगों ने बनाया है आप सभी प्रकोष्ट के अलग-अलग है अब क्या मतलब है उत्तर वियार, दक्चिन वियार परमंडल वाइज ऐसा कहीं होता है क्या परमंडल का परवारी, तो विदान सभा का परवारी तो लोग सभा का परवारी एक दूसरे पर सब हाकिम बना हुआ कोई हाकिम बनने का जगा थोड़ी है हम अगर पार्टी के राष्टी अधिर्च है आप अगर पार्टी के जिला धिर्च है तो नहा हम आपके हाकिम हैं और ना आप मेरे ही हैं हम सभी एक साथी हैं और एक साथी के रूप में लेके चान करते हैं और हम सब आपके सहयों के लिए यहां उपलोगें तो इसलिए आप सभी साथीों से आग रहें कि पार्टी के विस्तार करने के लिए पार्टी का विस्तार करने के लिए सदस्ता अव्यान एक महत्पुन जरिया है इस जरिया के माध्यम से आप हर घर तक पहुँचिए हर घर तक पहुँचिएगा तो कोई घर में जैसे मैंने कहा आपको कि किसी घर में आपको हो सकता है कि दस लोग एक परिवार आपका समर्थक नहीं हो लेकिन उस परिवार में भी खोजिएगा तो महिलाएं आपको हर घर में आपकी समर्थक मिल जाएगा तो वहाँ भी दस आदमी का परिवार है तो चार को तो जरूर आपका सदस मन जाए तो इसने मेरा आगरा है कि हर घर तक पहुँचे और हर तक पहुँचने का लक्ष बनाई अभी उपंदर जी कह रहे थे बूद की कमीटी बनाने का हम लोगों ने प्रागम से शुरू किया था और हम लोगों ने सभी जिला द्यक्ष को कहा था कि हर गाउं से हर गाउं से 10 कार्च करता हूँ कि सुची तैयार कीजिए सुची आई जिला से हम लोगों ने 25 लोगों को यहां बैठाया आउट्सोर्स किया कमपनी को प्रोफेस्नल लोगों को और पार्टी दफ्तर से बैठा के जितना डाटा आया था मुवाइल नंबर सबका यहां से क्रॉस वेरिफिकेशन कराया और जब क्रॉस वेरिफिकेशन कराया तो किसी जिला में 70% किसी जिला में 60% किसी जिला में 65% सही मिला 25%, 30% लोग लगता है कि जिला में लोगों ने हिसाब किताब कुछ लगाया होगा पुराने डर्रे पर उनको ये मालूम नहीं था कि नया डर्रा क्या होने वाला है तो उसको जब हम लोगों ने चिन्हित किया कि ये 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 नाम आपके हाँ गलत आया है फिर से जिलाद्यक्स को बुलाया गया और जिलाद्यक्स को दिया गया कि ये नाम आपका गलत है ये टेलिफोन नंबर आपका सही नहीं है वह अभी याके फिर correct हुआ और correct होके आया उसका भी सत्यापन हुआ लगभग दो लाँख नए दो लाँख तीसा जार है करेक्ष दो लाँख तीसा जार करज़करताओं का आज डाटा हम लोग के यहाँ जो हर गाउँ में हमारे करज करता है उनका डाटा हमारे यहां प्रदेश कारजाले में उपलब जाए अब हम लोग इसकी ववस्ता कर रहे है कि हर दिवाली में, दसहरा में, छट में, इद में, बकरीद में, मुहर्रम में, हर परप्तवार में सब को यहां से, राज्य पार्टी की तरफ से, सबों को सुखकामना भेजा जाएगा और सब लोगों जो कारज करता गाउ में है, उसको भी लगेगा कि प्रदेश कारजाले से हमको सम्मान मिल रहा है और प्रदेश कारजाले को हमको मिल रहा है तो ये सारी ववस्ता हम लोगों ने किया है हम लोग कर रहे हैं और भी ठीक कर रहे हैं लेकिन आप सभी साती जो प्रकोष के साती है आप से अग्रह और बिंती है आप से अनरोध है कि जो लक्ष दिया गया है आपको ठीक कहा है उपेंदर जी में जो लक्ष आपको दिया गया किसे परुश्यत करना है और यहां से इस संकल्प के साथ जाएए कि हम लोग जो लख्ष है उस लख्ष को पार करेंगे और उस लख्ष को पार करके हम लोग जंता दल उनाइटेड के का सदस्थ बनाएंगे और अपने नेता आधरनी निति ममार्जी के हाथ को मजबूत करेंग तो निस्तर दस्तर को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्तर दस्तर को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें